सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। एक है रेडमी का Note 9 Pro जो आपको मिलता है तेरह हज़ार का, दूसरा है रेडमी का Note 10S जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया रेडमी ने पंद्रह हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों के अंदर क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों तेरह हज़ार में रेडमी के Note 9 Pro के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये White कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये White कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो ये एक फास्ट चार्जर है काफ़ी बढ़िया बिल्ड क्वालिटी में। तो ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के Note 9 Pro के साथ तेरह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी है, चार्जर भी फास्ट है। चलिए देखते हैं अगर आप फिर भी दो हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं तो Note 10S के साथ क्या-क्या मिलता है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। एक मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें लगा हुआ एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। बाकी दोस्तों इसके साथ आपको मिल जाता है कवर, इसकी भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद दी गई है ये White कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी भी आपको दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं। और दोस्तों इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो दोनों के साथ काफ़ी बढ़िया टाइप सी केबल मिल जाती है आपको। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये White कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है Note 9 Pro के चार्जर की तरह। लेकिन दोस्तों फ़र्क ये है इसके साथ आपको 33 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। Note 9 Pro के साथ है 18 वाट का, इसके साथ 33 वाट का। तो इस चीज़ का बड़ा फ़र्क है इन दोनों में। चार्जर में आपको फ़र्क देखने को मिल जाता है। Note 10S के साथ आपको चार्जर फास्ट दिया गया है और भी ज़्यादा। तो दोस्तों अगर आप 2000 ज़्यादा खर्च करते हैं तो आपको ये चार्जर की खूबी और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो इस चीज़ का फ़र्क है दोनों के अंदर। 2000 कम कीमत में आपको चार्जर थोड़ा सा डाउन मिलता है Note 9 Pro के साथ। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी, लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं दोनों के बैक पैनल पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। लेकिन लुक वाइज वैसे डिज़ाइन आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है रेडमी के Note 10S का। इसके अंदर आपको कैमरे का डिज़ाइन और ज़्यादा अच्छा दिया गया है। लेकिन दोस्तों जो इंपॉर्टेंट चीज़ है डिज़ाइन की क्वालिटी, वो आपको रेडमी के Note 9 Pro के अंदर ज़्यादा अच्छी मिलती है, क्योंकि इसमें ग्लास डिज़ाइन है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। Note 10S के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है। हालांकि कलर भी वैसे इसका ज़्यादा बढ़िया है, डिज़ाइन भी अच्छा है, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Note 9 Pro में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, तीसरा 5, चौथा 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के Note 10S में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा 8, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 13 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको रेडमी के Note 10S के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। कैमरे को लेकर रेडमी का Note 10S भी काफ़ी अच्छा है और दोस्तों वैसे आपको Note 9 Pro भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। कैमरे को लेकर ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। अगर आपको कैमरा ही अच्छा चाहिए तो आप Note 9 Pro भी ले सकते हैं वैसे कम कीमत में। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Note 9 Pro पसंद आया क्योंकि क्वालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो इसी के अंदर ही बढ़िया है। बिल्ड क्वालिटी भी इसकी ज़्यादा अच्छी लग रही है Note 10S से। इन हैंड फील जो है वो Note 9 Pro की ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी सॉलिड लग रहा है ये। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Note 10S के अंदर आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है। Note 9 Pro के अंदर आपको साढ़े छः इंच से थोड़ी सी ज़्यादा डिस्प्ले मिल जाती है, 6.67 इंचज़ की। Note 10S में 6.5 इंचज़ की डिस्प्ले है। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो दोनों के अंदर आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। यूज़ करने में वैसे दोनों ही एक जैसे हैं, बहुत बड़ा फ़र्क तो आपको नहीं मिलता, थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है फिर भी Note 10S। अब दोस्तों बात करें क्वालिटी के बारे में डिस्प्ले की तो Note 9 Pro के अंदर आपको आईपीएस डिस्प्ले दी गई है, लेकिन Note 10S के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। दोनों की डिस्प्ले मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। डिस्प्ले भी आपको दोनों के अंदर डिज़ाइन में एक जैसी मिल जाती है। पंचहोल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में, लेकिन कैमरे का साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा छोटा है Note 10S के अंदर। और दोस्तों कलर्स ब्राइटनेस के अंदर तो कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, Note 10S बहुत ज़्यादा बढ़िया है Note 9 Pro से। ये खूबी आपको Note 10S के अंदर बहुत अच्छी मिल जाती है कि इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी मिलती है, रेट में सिर्फ 2000 का ही फ़र्क है, लेकिन इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दी गई है। डिस्प्ले को लेकर Note 10S ही ज़्यादा बढ़िया है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। दोनों में आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। साइडों से जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, ये भी ये भी आपको Note 9 Pro में ही ज़्यादा अच्छी दी गई है। बिल्ड क्वालिटी को लेकर तो Note 9 Pro ही बढ़िया है। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। राइट साइड पर पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में आपको साइड में ही दिए गए हैं पावर के बटन्स के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो दोनों के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप दोनों से चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों Note 10S के अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं।
Note 9 Pro में आपको एंड्रॉयड का टेन वर्जन दिया गया है। Note 10S के अंदर आपको एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉयड इलेवन। तेरह हज़ार में Note 9 Pro में आपको दी गई है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी के internal storage. Note ten S में पंद्रह हज़ार में दी गई है छः जी बी रैम चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो स्टोरेज दोनों में बराबर है, दो जी बी रैम आपको ज़्यादा मिल जाती है Note 10S के अंदर। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Note 10S में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, Note 9 Pro में पाँच हज़ार बीस एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ज़्यादा बढ़िया है फिर भी Note 10S, क्योंकि इसके साथ आपको चार्जर और ज़्यादा फास्ट दिया गया है और बैटरी बैकअप भी इसके अंदर आपको थोड़ा और ज़्यादा बेटर मिल जाएगा। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Note 9 Pro में आपको स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी प्रोसेसर मिलता है। Note 10S के अंदर आपको मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर दिया गया है। अब दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, तो ये दोनों ही स्मार्टफोन्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। परफॉर्मेंस को लेकर आपको दोनों में दिक्कत नहीं होगी, प्रोसेसर में दोनों बढ़िया हैं। तो ये सारी खूबी कमियां हैं इनके अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको थोड़ा सा ओल्ड Note 9 Pro लेना चाहिए या फिर लेटेस्ट Note 10S। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। कम कीमत में वैसे Note 9 Pro काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कीमत भी कम है और इसके अंदर भी आपको कैमरा काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इसी के साथ अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो भी आप Note 9 Pro खरीदिएगा, ये आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। क्वालिटी इसके डिज़ाइन की ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो भी आप Note 9 Pro ले लीजिएगा, कम कीमत में इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया ही मिल जाती है। लेकिन दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो, तो आप Note 10S खरीदिएगा, डिस्प्ले इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। बाकी दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो भी आप Note 10S खरीदिएगा, बैटरी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है, ज़्यादा बढ़िया चार्जर के साथ। तो बैटरी और डिस्प्ले में तो Note 10S ही अच्छा है। आपको ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट लगती हैं तो आप Note 10S खरीदिएगा। बाकी दोस्तों तीन खूबी आपको Note 9 Pro में काफ़ी बढ़िया मिल जाती हैं, वो भी कम कीमत में। एक तो ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन की क्वालिटी, दूसरा काफ़ी अच्छा कैमरा और तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर अच्छा दिया गया है। वैसे अगर Note 9 Pro के अंदर एमोलेड डिस्प्ले होती तो मैं आपको क्लियरली Note 9 Pro ही सजेस्ट करता कम कीमत में। मैं आपसे यही कहता आप कम कीमत में Note 9 Pro ही ले लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको खूबियाँ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई हैं। सबसे ज़्यादा अच्छी खूबी मुझे इसकी बिल्ड क्वालिटी लगी, जो Note 10S के कंपैरिजन में इन हैंड फील जो है वो इसकी मुझे ज़्यादा अच्छी लगी। तो दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले और बैटरी अच्छी चाहिए तो आप Note 10S ले सकते हैं। बाकी अगर आपको बिल्ड क्वालिटी, कैमरा, प्रोसेसर और इसी के साथ दोस्तों आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप Note 9 Pro ले लीजिएगा 2000 कम कीमत में। आप बताइएगा दोस्तों फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। Note 9 Pro अच्छा लगा थोड़ा ओल्ड, ज़्यादा बेटर बिल्ड क्वालिटी के साथ, या फिर ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले और लेटेस्ट वीडियो। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।